तो क्या हाल है सिक्सर के चाहने वालों, विकेट के मत वालों, क्रिकेट के दीवानों, उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया दूसरा टी ट्वेंटी मैच। जो ये मैच खेला जाएगा ना, इस मैच में सबसे ज़्यादा रन कौन ठोकेगा, सबसे ज़्यादा विकेट कौन निकालेगा। सोचो अगर हमें इसका पता चल जाए ये रन मारेगा वो विकेट निकालेगा, तो फैंटेसी क्रिकेट की जो विनिंग टीम है उसे बनाने में कितनी ज़्यादा आसानी होगी ना। फिक्र नॉट, पूरी वीडियो देख लें, आपको पता चल जाएगा कौन रन मारने वाला, कौन विकेट निकालने वाला। और मैं आपके लिए एक ड्रीम इलेवन की जबरदस्त टीम बनाकर दूंगा भी। अगर हम इस मैच की बात करें, Bay Oval Mount Maunganui में खेला जाएगा, तो यहाँ के मैदान का पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेंज होगा या फिर डिफेंड होगा, इस मैदान की कंडीशन को कौन सी टीम अच्छे से पढ़ेगी और जो मैच होगा उसे अपने नाम पे करेगी, ये सारी चीज़ें जानेंगे आज की इस वीडियो में। यानी वीडियो इंपॉर्टेंट है ना, जब इंपॉर्टेंट वीडियो होती है तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, लेकिन आप भी ना फिर जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नहीं करोगे आप सोच रहे कौन सा हीरो है, तो मैं मानता हूँ कोई हीरो नहीं हूँ, लेकिन आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ, तो मेरा हौसला नहीं बढ़ाओगे, चैनल को सब्सक्राइब करके ओके कर लो। साथ में ना मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में। अगर आपको भी सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, फेक से मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दोनों टीमों की Playing 11 का डिस्कस करते हैं। न्यूजीलैंड की बात करें तो जो इनकी वर्ल्ड कप में टीम थी ना, बिल्कुल सेम रहने वाली है, बस ट्रेंट बोल्ट की जगह पे एडम मिलने को ये बुला रहे हैं, मतलब उनकी वापसी करवा रहे हैं, बाकी सेम टीम रहने वाली। इंडिया की बात करें तो शुभमन गिल और ऋषभ पंत ओपन करते नजर आ सकते हैं। तीसरे नंबर पर श्रेयस अय्यर, चौथे नंबर पर सूर्य कुमार यादव, पांचवें नंबर पर हार्दिक पांड्या, छठवें नंबर पर संजू सैमसन, सातवें नंबर पर वॉशिंगटन सुंदर, आठवें नंबर की बात करें हर्षल पटेल, उमरान मलिक, नौवें नंबर पर भुवनेश्वर कुमार या फिर मोहम्मद सिराज, दसवें नंबर पर यूजी चहल और ग्यारहवें नंबर की बात करें अर्शदीप सिंह। तो ये हो सकती है इंडिया के इस मैच की पॉसिबल Playing 11। अब हम जानते हैं पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी और यहाँ का रिकॉर्ड्स क्या है। तो यहाँ के मैदान पे अभी तक टी ट्वेंटी के सात मैच खेले गए और सातों मैच में क्या हुआ, टारगेट डिफेंड, मतलब यहाँ के मैदान पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक भी मैच में टारगेट चेंज नहीं हुआ। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 199 और एक सौ निन्यानबे का एवरेज स्कोर फर्स्ट इनिंग का, तभी तो सारे मैच में क्या होते हैं, टारगेट डिफेंड होते हैं। टारगेट चेज की बात करें तो 175, एक सौ पिछहत्तर के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 185, एक सौ पिचासी प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 175 से 185 के बीच में स्कोर होगा, आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का है, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का दो सौ तिरालीस रन, जो कि टीम न्यूजीलैंड के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 163, 3 विकेट, जो कि टीम इंडिया के नाम पर है। अगर हम यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर चेज की बात करें तो क्या बात करें, अभी तक एक भी मैच में टारगेट चेज ही नहीं हुआ। लोएस्ट स्कोर डिफेंड की बात करें 163, जिसे इंडिया ने न्यूजीलैंड के सामने 2020 में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें 150 के नीचे फर्स्ट इनिंग में अभी तक एक भी बार स्कोर नहीं बना। 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में एक बार स्कोर बन चुका। 170 से 189 के बीच में दो बार स्कोर बन चुका, 190 या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में चार बार स्कोर बन चुका। यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं ना सारे के सारे हाई स्कोरिंग मैच होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ की जो बाउंड्री लेंथ है वो 70 मीटर की आसपास की, मतलब छोटी बाउंड्री है और जो पिच है ना बिल्कुल फ्लैट है, बैटिंग के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतर है। तो बाउंड्री छोटी होगी, पिच फ्लैट होगा, तो ऐसे मैदान पे जब भी मैच होंगे तो मैच तो हाई स्कोरिंग तो होना ही है ना। हेल्प की बात करें, जो गेंदबाज थोड़ा सा वेरिएशन करते, कभी नकल का कभी स्लोवर का, उनको थोड़ा यहाँ पे विकेट मिलने के चांसेस होते हैं, लेकिन पिटाई तो उनकी भी होती है क्योंकि पिच ही बिल्कुल फ्लैट है और बाउंड्री लेंथ भी छोटी है, इसलिए यहाँ पे सारे मैच जो होते हैं वो हाई स्कोरिंग मैच होते हैं। अगर हम आज के पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 48 से 53 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 190 से 205, 205 के बीच में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ के मैदान पे फंटेसी क्रिकेट के लिए कौन से प्लेयर बढ़िया होंगे? जो शुरू में बल्लेबाजी करने आते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं, उनको अपनी टीम में जरूर रखें। गेंदबाजों की बात करें जो थोड़ा सा वेरिएशन करते हैं या स्पिनर गेंदबाज जो थोड़ा सा हवा में बॉल को लटकाते हैं, फ्लाइट करवाते हैं, उनको भी विकेट मिल सकते हैं। तो ऐसा ना आपको ज़्यादा समझ में नहीं आएगा, तो ऐसा करते हैं एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर डिवेन कन्वो की, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 378 बनाए, मतलब सभी मैचों में बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। और अगर हम बात करें ओवल माउंट माउंगनी मैदान की, तो यहाँ पे एक मैच खेला 65 रन बनाए, मतलब जो माउंट माउंगनी का मैदान है ना ये भी डिवेन कन्वो को पसंद है। मुझे लगता है आज के मैच में 60 70 या 80 की भी पारी खेल सकते हैं। कौन? डिवेन कन्वो, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखे, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। वहीं अगर हम यहाँ पे फिन एलन की बात करें तो जो फिन एलन है ना उनको ये जो मैदान है सूट करेगा, लेकिन मुझे लगता है लंबी पारी ना खेल पाएंगे, 30-40 रन तेज तर्रार ताबड़तोड़ खेलेंगे, तो इनको भी आप रख सकते हैं अपनी टीम में। केन विलियमसन की बात करें तो इंडिया के सामने इनको रन बनाने में काफी ज्यादा मजा आता है, अभी तक तीन सौ अट्ठावन रन ठोक चुके हैं। लेकिन माउंट माउंगनी की बात करें तो यहाँ के मैदान पे छह मैच खेला, 170 बनाए केन विलियमसन ने, तो बहुत अच्छी पारी तो नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी मुझे लगता है आज के मैच में तीस चालीस की पारी खेल सकते हैं। कौन? केन विलियमसन, तो इनको ना अपनी टीम में आप जरूर रखें। ग्लेन फिलिप्स की बात करें, आखिरी के 10 मैच में 331 बनाए हैं, मतलब बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और माउंट माउंगनी के मैदान पे तीन मैच खेला, 125 बनाए, मतलब इनको भी ये जो मैदान है ना पसंद है। और मुझे लगता है ग्लेन फिलिप्स भी आज के मैच में 30-40 की ताबड़तोड़ पारी खेल सकते हैं, तो इनको भी ना आप अपनी टीम में जरूर रखें। डैरेल मिशेल की बात करूं, मुझे लगता है फ्लॉप हो जाएंगे, ना तो बल्ले से कुछ कर पाएंगे ना तो गेंद से कुछ कर पाएंगे, तो इनसे आप ना थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। हालांकि डैरेल मिशेल ने इंडिया के सामने पांच विकेट चटकाए, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में महंगे साबित होंगे। विकेट एक आधा मिल सकता है लेकिन काफी ज्यादा महंगे साबित होंगे, तो आप इनसे बच के रह सकते हैं। जेम्स निशाम की बात करें तो ये भी ना तो बल्ले से कुछ कर पाएंगे ना गेंद से कुछ कर पाएंगे, महंगे साबित होंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा आप बच के रह सकते हैं। मिशेल सैटनर की बात करें, जिन्होंने आखिरी के छह मैच में ग्यारह विकेट चटकाए और इंडिया के सामने टी ट्वेंटी में सोलह विकेट ले चुके हैं। और बात करें अगर हम यहाँ पे माउंट माउंगनी मैदान की, तो सात मैच खेला, छह विकेट चढ़ गए, मतलब ये जो मैदान है ना मिशेल सेटनर को उतना ज़्यादा पसंद नहीं था, मतलब लगता है कि विकेट तो इनको एक आता मिल सकता है, किसको? मिशेल सेटनर को, या दो विकेट भी मिल सकता है, लेकिन इनकी भी पिटाई हो सकती है, कुटाई भी हो सकती है, तो मिशेल सेटनर को आप ले भी सकते हैं या नहीं ले सकते। अगर मैं अपनी बात को तो मुझे लगता है ले सकते हैं, क्योंकि अगर इनको दो विकेट मिलेगा तो कुछ थोड़ा बहुत तो पॉइंट्स दे के ही जाएंगे।
आज सोडी की बात करें, इंडिया के सामने ट्वेंटी विकेट चटका चुके हैं, मतलब इंडिया के सामने गेंदबाजी करने में काफी ज्यादा मजा आता है। और बात करें माउंट माउंगनी मैदान के, तो सात मैच खेला ग्यारह विकेट चटकाए, मतलब यहाँ के मैदान पे भी ये ठीक ठाक गेंदबाजी कर जाते हैं। तो मतलब आज के मैच में अगर मैं आयुष सोढ़ी की बात करें तो इनको भी एक दो विकेट मिलेगा, इसके साथ थोड़ा सा ये भी महंगे साबित हो सकते हैं, तो इनको भी ना आप अपनी टीम में रख सकते हैं। टीम सऊदी की बात करें, आखिरी के दस मैच में पंद्रह विकेट चटकाए और इंडिया के सामने भी टी ट्वेंटी में पंद्रह विकेट चटका चुके हैं। माउंट माउंगनी मैदान की बात करें तो चार मैच खेला और चार ही विकेट चटकाए, तो मुझे लगता है आज के मैच में ना टीम सऊदी एक आधा विकेट तो जरूर मिलेगा, लेकिन इसके साथ साथ इनकी इतनी पिटाई होगी, मतलब पचास पचपन या चालीस पैंतालीस रन तो खाएंगे ही खाएंगे। कौन टीम सऊदी, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। लॉकी फर्ग्यूसन की बात करें तो मुझे लगता है इनको भी विकेट तो मिलेगा, लेकिन ये भी महंगे साबित होंगे, तो इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। एडम मिलने की बात करें तो मुझे लगता है एडम मिलने ना थोड़ा सा किफायती रहेंगे और हो सकता है विकेट एक आधा मिल जाए, लेकिन किफायती भी रहेंगे, तो आप एडम मिलने को भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें शुभमन गिल की, तो मुझे लगता है शुभमन गिल आज के मैच में तीस चालीस रन की बढ़िया पारी खेलने वाले, तो इनको अपनी टीम में रख सकते हैं। ऋषभ पंत की बात करें तो मुझे लगता है ताबड़तोड़ बीस पच्चीस की पारी खेलेंगे, इसके साथ विकेट कीपिंग करेंगे तो एक आधा कैच वैच पकड़ सकते हैं, तो ऋषभ पंत को भी अपनी टीम में रख सकते हैं। श्रेयस अय्यर की बात करें, और श्रेयस अय्यर की बात करें तो न्यूजीलैंड के सामने इनको रन बनाने में मजा भी आता है, अभी तक टी ट्वेंटी में दो सौ बारह बना चुके हैं, तो श्रेयस अय्यर को अपनी टीम में जरूर रखें, मुझे लगता है तीस पैंतीस या चालीस की पारी खेल सकते हैं। वहीं सूर्य कुमार यादव की बात करें, जिन्होंने अपने आखिरी के दस मैच में चार सौ सत्ताईस रन ठोक चुके हैं, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। मुझे लगता है आज के मैच में पचास साठ या सत्तर की पारी सूर्या के बल्ले से निकल सकती है ताबड़तोड़, कैप्टन या वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। हार्दिक पांड्या की बात करें तो आखिरी के सात मैच में एक सौ तिरपन रन इंडिया के लिए बना चुके हैं और आठ विकेट भी चटका चुके हैं। कौन? हार्दिक पांड्या इंडिया के लिए। तो मतलब ये बल्ले से और गेंद से दोनों जगह से जबरदस्त पॉइंट देने वाले हार्दिक पांड्या आज के मैच में, तो इनको भी अपनी टीम में जरूर रखें, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। वॉशिंगटन सुंदर की बात करें तो बल्ले से तो चलेंगे नहीं, गेंदबाजी में भी इनकी पिटाई होगी, विकेट एक आता मिल सकता है, लेकिन पिटाई होगी किसकी? वॉशिंगटन सुंदर की, तो इनसे आप थोड़ा सा बच के रहें। हर्षल पटेल की बात करें तो मुझे लगता है इनको भी एक आधा विकेट तो मिल सकता है, लेकिन पिटाई होगी किसकी? हर्षल पटेल की, तो इनसे भी आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। भुवनेश्वर कुमार की बात करें जो कि न्यूजीलैंड के सामने टी ट्वेंटी में आठ विकेट चटका चुके हैं और दोस्तों यहाँ के मैदान पे ज़्यादा स्विंग नहीं मिलता, तो जब स्विंग नहीं मिलता तो भुवनेश्वर कुमार की क्या कहानी होती है आप सबको पता है, महंगे होंगे, पिटाई होगी, तो आप इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। यूजी चहल की बात करें तो ये भी न्यूजीलैंड के सामने आठ विकेट टी ट्वेंटी में चटका चुके हैं, मुझे लगता है आज के भी मैच में ये बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, एक दो विकेट भी निकालेंगे और किफायती भी रहेंगे। कौन? यूजी चहल, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। अर्शदीप सिंह की बात करें तो आखिरी के सात मैच में पंद्रह विकेट चटका चुके हैं, मतलब सभी मैचों में दो या तीन विकेट निकालते हैं या एक आधा विकेट तो निकालते ही निकालते हैं अर्शदीप। तो अर्शदीप मुझे लगता है आज के मैच में दो तीन विकेट निकाल सकते हैं, लेकिन ये भी थोड़ा सा महंगे होंगे, लेकिन विकेट निकालेंगे, महंगे होते तो पॉइंट्स तो कहीं ना कहीं से देंगे ही, तो अर्शदीप सिंह को भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया किन की परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। तो उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी फंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भाई साहब ये रही है जो मैंने टीम बनाई है ना, बहुत ही ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता है क्या, वो सारी एनालिसिस मैं वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो इतनी लंबी हो जाएगी आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊंगा। इसलिए इंपॉर्टेंट क्या है आपके लिए जबरदस्त टीम बना के देना, जो कि मैंने दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे लिंक मिलेगी किसकी, Telegram की, ज्वाइन कर लेना है। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की दो तीन टीम मिल जाएगी मेरे Telegram पर। बस एक चीज़ का ध्यान रखना, फेक से बचना। मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो भाई साहब सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantastic pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.